हेलो फ्रेंड्स, मेरे इस palmistry and astrology video channel पे आपका स्वागत है। तो आज हम एनालिसिस करेंगे सैंड का और चेक करेंगे इसमें क्या-क्या नई चीज़ें हमें सीखने के लिए मिलती हैं। तो एज यूजुअल शुरू करूंगा फिंगर्स के एनालिसिस से, उसके बाद चेक करेंगे फिंगर्स की सेटिंग को एंड माउंट्स को, और सबसे लास्ट में हम चेक करेंगे लाइंस को। इस तरह से पूरे हैंड का जो एनालिसिस है हम कंप्लीट करेंगे। तो चलिए मैं शुरू करने जा रहा हूं, साथ साथ ड्रॉ करता जाऊंगा आपके लिए ताकि आपको समझने में कोई दिक्कत ना हो। अपने हाथ की वीडियो बनवाने के लिए या फिर फ़ोन कंसल्टेशन लेने के लिए आप स्क्रीन पर दिखाए गए मेरे WhatsApp नंबर के ज़रिए संपर्क कर सकते हैं। अब आप पा सकते हैं अपनी कुंडली, वो भी पाँच साल की भविष्यवाणी के साथ, वो भी सिर्फ नाइन्टी नाइन रुपीज़ में। या कुंडली पाने के लिए आप ज्योतिषर डॉट कॉम वेबसाइट पर जा सकते हैं। इस वेबसाइट का लिंक इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। आप यहाँ पर देख सकते हैं इनकी जो हथेली है कुछ इस तरह से एक स्क्वायरिश फॉर्मेशन में नज़र आ रही है, जो इंडिकेट करती है एक हार्डवर्किंग टाइप की नेचर को। और अगर इनकी फिंगर्स की बात की जाए तो आप यहाँ पर देख पाएंगे फिंगर्स काफ़ी थिक हैं और बहुत अच्छी लेंथ में नज़र आ रही हैं। सभी फिंगर्स के बेस फैलेंजेस के ऊपर आपको कुछ इस तरह की बारीक सीधी खड़ी रेखाएं भी नज़र आएंगी। ऐसी रेखाओं का होना काफ़ी पॉजिटिव माना जाता है। ऐसी रेखाएं होने से नेटिव मिलनसार स्वभाव का देखा जा सकता है। अगर हम इनकी पर्टिकुलर फिंगर्स की बात करें तो इनकी जो तर्जनी उंगली है बहुत अच्छी लंबाई में है, काफ़ी थिक नज़र आ रही है। यहाँ से आप बेस फैलेंज से फिंगर की थिकनेस को जज कर सकते हैं। इस तरह की थिक और बिल्कुल स्ट्रेट गुरु फिंगर का होना इंडिकेट करता है कि नेटिव की लीडरशिप क्वालिटीज़ काफ़ी अच्छी रहेंगी। ऐसे व्यक्ति स्पिरिचुअल माइंडेड होते हैं, दूसरों को गाइड करने वाली पर्सनैलिटी, दूसरों को सही रास्ता दिखाने वाली नेचर ऐसे व्यक्ति की आपको देखने को मिलेगी। अगर हम इनकी शनि फिंगर की बात करें तो आप यहाँ पर देख पाएंगे बहुत अच्छी लंबाई में और बिल्कुल स्ट्रेट यहाँ पर आपको इनकी शनि फिंगर नजर आएगी। शनि फिंगर का इस तरह की फॉर्मेशन में होना इंडिकेट करता है कि नेटिव काफ़ी मेहनती नेचर का होगा। ऐसे व्यक्ति डिसिप्लिन्ड होते हैं, एक न्यायप्रिय और अनुशासन प्रिय टाइप की पर्सनैलिटी ऐसे व्यक्ति की आपको देखने को मिलेगी और अपनी इन्हीं खूबियों की वजह से जीवन में बहुत अच्छी तरक्की कर पाने में भी ऐसे व्यक्ति ज़रूर कामयाब हो जाते हैं। अगर हम इनकी इनकी सूर्य फिंगर की बात करें तो आप देखेंगे यह फिंगर बिल्कुल स्ट्रेट है और काफ़ी अच्छी लंबाई में है। इस तरह की सूर्य फिंगर नेटिव को काफ़ी क्रिएटिव टाइप की पर्सनैलिटी बनाती है। ऐसे व्यक्ति की आर्टिस्टिक क्वालिटीज़ काफ़ी अच्छी रहती हैं और ऐसे नेटिव जिनकी सूर्य फिंगर बिल्कुल स्ट्रेट हो, एक बहुत अच्छा सोशल सर्कल जीवन में बना पाने में कामयाब रहते हैं। अगर हम इनकी मरकरी फिंगर की बात करें तो आप यहाँ पर देख पाएंगे इनकी बाकी की फिंगर्स के मुकाबले इनकी मरकरी फिंगर हल्का सा लो सेट होती हुई आपको नजर आएगी। फिंगर्स के बिल्कुल नीचे अगर हम एक लाइन ड्रॉ करते हैं तो कुछ इस तरह की एक रेखा आपको बनती हुई नजर आएगी, जिसमें आप देख सकते हैं इनकी गुरु फिंगर, इनकी शनि फिंगर और इनकी सूर्य फिंगर तीनों की तीनों काफ़ी हाई सेट हैं, जबकि इनकी मरकरी फिंगर आपको बाकी की तीनों उंगलियों के मुकाबले नीचे से शुरू होती हुई नजर आएगी। इस तरह की फिंगर का होना इंडिकेट करता है कि नेटिव की नेचर थोड़ी शाई रह सकती है, थोड़ा हेजिटेशन भरा स्वभाव आपको ऐसे व्यक्ति का देखने को मिलेगा। लेकिन अच्छी बात क्या है कि यहाँ पर इस फिंगर की लंबाई में कोई कमी नहीं, या फिंगर लेंथ में अच्छी है, जिसकी वजह से नेटिव के कम्युनिकेशन स्किल्स और नेटिव का बिजनेस एक्यूमेन काफ़ी स्ट्रांग रहने वाला है। अगर हम बात करें इनके माउंट्स की तो आप यहाँ पर देख पाएंगे इनका जो गुरु पर्वत का एरिया है काफ़ी उभरा हुआ है। इस तरह का प्रोमिनेंट गुरु पर्वत यानी बृहस्पति का एरिया होना इंडिकेट करता है कि नेटिव काफ़ी नॉलेजेबल होगा। ऐसे व्यक्ति ज्ञानवान होने के साथ साथ आध्यात्मिक नेचर के होते हैं। यहाँ पर आपको एक क्रॉस जैसा चिन्ह बनता हुआ नजर आएगा। गुरु पर्वत एक ऐसा स्थान है हथेली का जहां पर क्रॉस का बनना सबसे शुभ माना जाता है और कहीं पर भी हथेली में क्रॉस बनेगा तो उसके कुछ ना कुछ नेगेटिव प्रभाव भी हो सकते हैं, लेकिन इस एरिया पर क्रॉस का बनना अच्छे प्रभाव देता है। ऐसा व्यक्ति समाज में एक अच्छा स्थान बना पाने में कामयाब रहता है। ऐसे व्यक्ति को मिडिल एज के बाद सोसाइटी में मान सम्मान भी मिलता है और ऐसे व्यक्ति अध्यात्म के क्षेत्र में और शिक्षा के क्षेत्र में काफ़ी अच्छा परफॉर्म कर सकते हैं। अगर हम इनके शनि पर्वत की बात करें तो आप यहाँ पर देख पाएंगे शनि का जो माउंट है हल्का सा इस एरिया से आपको दबता हुआ नजर आएगा। इस माउंट का इस तरह से दबना जीवन में होने वाले उतार चढ़ावों को इंडिकेट करता है। साथ ही साथ इस माउंट के दबने की वजह से नेटिव को स्ट्रगल थोड़ी अधिक करनी पड़ती है, अपने कंफर्ट जोन से निकलकर भी ऐसे व्यक्ति को जीवन में काम करना पड़ सकता है। अगर हम शनि रेखा की बात करें तो आप देखेंगे इनकी हथेली में शनि रेखा मौजूद है, लेकिन बीच में आकर यह रेखा थोड़ी ओवरलैपिंग के साथ आगे बढ़ती हुई आपको नजर आएगी। इस एरिया से इस रेखा का शुरू होना आप देख सकते हैं कुछ इस तरह से, यहाँ से आकर थोड़ी वीकनेस और दोबारा से इस एरिया से दोबारा से इस तरह से रेखा का आगे बढ़ना, बीच में कुछ इस तरह के गैप्स बनना और रेखा का वीक होना इंडिकेट करता है कि लाइफ में काफ़ी सारे उतार चढ़ाव ऐसे नेटिव को देखने को मिलेंगे। लेकिन अगर किसी व्यक्ति के हाथ पर इस एरिया में इस तरह की सीधी और स्पष्ट भाग्य रेखा मौजूद हो तो ऐसे नेटिव की ओल्ड एज काफ़ी कंफर्टेबल रहती है। ऐसे व्यक्ति के पास ओल्ड एज में पहुंचकर भी धन की कमी नहीं होती। एक कंफर्टेबल ओल्ड एज को ऐसा व्यक्ति जीवन में एंजॉय कर पाता है। सूर्य पर्वत की बात की जाए तो आपको शनि की भांति सूर्य का माउंट भी हल्का सा फ्लैट और दबा हुआ नजर आएगा, लेकिन यहाँ पर आपको एक फिश जैसा चिन्ह बनता हुआ भी नजर आएगा। कुछ इस तरह की आकृति आप इस एरिया में देख पाएंगे। इस तरह का चिन्ह सूर्य पर्वत पर बनना नेटिव की क्रिएटिविटी को इंडिकेट करता है। ऐसे व्यक्ति के भीतर काफ़ी अच्छी आर्टिस्टिक क्वालिटीज और क्रिएटिविटी वाली क्वालिटीज देखने को मिलेंगी और ऐसा व्यक्ति लगभग 40 और 45 के आसपास की एज के बाद जीवन में एक अच्छी पहचान सोसाइटी में बना पाता है। ऐसे व्यक्ति के भीतर कोई ना कोई ऐसी खूबी ज़रूर रहती है जिसकी वजह से ऐसा व्यक्ति सोसाइटी में अच्छी रिकॉग्निशन पाने में कामयाब हो सकता है। अगर हम देखें इनके मरकरी माउंट को, हल्का सा लो सेट मरकरी माउंट ज़रूर है, लेकिन यहाँ पर यह एरिया आपको उठा हुआ भी नज़र आएगा और मरकरी माउंट का इस तरह से उभरा हुआ होना नेटिव की काफ़ी अच्छी पूर्वानुमान की क्षमता को और काफ़ी अच्छे कम्युनिकेशन स्किल्स को दर्शाता है। इनके अंगूठे के ऊपर आपको एक इस तरह से यव का चिन्ह बनता हुआ नजर आएगा। इस तरह के साइन को बुद्धाजाई का चिन्ह कहते हैं। हाथ में बुद्धाजाई का चिन्ह हो और यहाँ पर एक क्रॉस का चिन्ह बन जाए, इस क्रॉस के चिन्ह को मिस्टिक क्रॉस कहा जाता है। हार्ट लाइन और माइंड लाइन के बीच में बनने वाला यह क्रॉस का चिन्ह और यह बुद्धाजाई का चिन्ह अगर दोनों हाथ में हो तो नेटिव की सिक्स सेंस बहुत अच्छी होती है। आने वाली घटनाओं का पूर्वाभास ऐसे व्यक्ति को बखूबी हो जाता है। कुछ भी अच्छा या बुरा खुद के साथ होने वाला हो, अपने किसी रिलेटिव या मित्र के साथ होने वाला हो, ऐसी चीज़ों का आभास नेटिव को पहले से ही हो सकता है। और साथ ही साथ ऐसे व्यक्ति की रुचि ओकल्ट साइंसेस में भी देखने को मिलती है, जैसे यह palmistry है, एस्ट्रोलॉजी है, टैरो कार्ड्स, वास्तु, रेकी, ऐसी विद्याएं हैं। ऐसी चीज़ों की तरफ भी नेटिव का रुझान आपको देखने को मिल सकता है। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं इनकी मेजर लाइंस को। आप यहाँ पर देख पाएंगे यह इनकी हार्ट लाइन है, कुछ इस तरह से आपको यह कर्व्ड फॉर्मेशन में नजर आएगी।
जिसकी वजह से नेटिव थोड़ा इमोशनल स्वभाव का होता है और ऐसे व्यक्ति इनके हाथ में कर्व्ड हार्ट लाइन होती है, काफ़ी केयरिंग नेचर के भी होते हैं। साथ ही साथ आपको यहाँ पर एक इस तरह से वी टाइप का सिंबल इनकी हार्ट लाइन के अंत में बनता हुआ नजर आएगा। इस तरह का चिन्ह हथेली पर बनना जीवन में काफ़ी अच्छी तरक्की को, काफ़ी अच्छी प्रोग्रेस को इंडिकेट करता है। ऐसा व्यक्ति जिसके हाथ पर ऐसा चिन्ह बन रहा हो, अगर अपने जीवन में ईमानदारी के रास्ते पर चलता रहे तो बहुत अच्छी तरक्की पाने में ज़रूर कामयाब हो जाता है। इसके बिल्कुल विपरीत अगर ऐसा व्यक्ति गलत रास्ते पर चलकर बेईमानी से धन कमाने की कोशिश जीवन में करने लगे तो बड़ी दिक्कतें आ सकती हैं और तरक्की रुक सकती है। इसलिए जिनके हाथ पर भी इस तरह का फोर्क बनता है, ऐसे नेटिव को हमेशा मैं यही सजेस्ट करता हूं कि सही रास्ते पर हमेशा चलें ताकि आपके जीवन में ज़्यादा समस्याएं ना आएं। आप यहाँ पर देख पाएंगे हार्ट लाइन में कुछ इस तरह का एक आइलैंड जैसा चिन्ह बनता हुआ और यहाँ पर आगे चलकर भी आपको यह रेखा थोड़ी ओवरलैपिंग्स में नजर आएगी। अदरवाइज यहाँ से शुरुआत में यह रेखा काफ़ी अच्छी है, लेकिन आगे चलकर यह रेखा कुछ वीक होती हुई नजर आ रही है, जिसकी वजह से नेटिव को जीवन में ब्लड प्रेशर, थायराइड जैसी दिक्कतें और हार्ट से जुड़ी कुछ समस्याएं होने की संभावनाएं लेटर एज में रहेंगी। ओवरऑल अगर ऐसा नेटिव अपनी हेल्थ का और अपनी डाइट का अच्छे से ध्यान रखे तो इन समस्याओं को कम भी किया जा सकता है। अगर हम बात करें इनकी लाइन ऑफ माइंड की, तो आप यहाँ पर देख पाएंगे इनकी जो माइंड लाइन है कुछ इस तरह से स्ट्रेट चलती हुई और इसमें से एक ब्रांच निकलकर नीचे की तरफ इस तरह से एक फोर्क बनाती हुई, एक बड़ा फोर्क आपको इनकी मस्तिष्क रेखा के अंत में बनता हुआ नजर आएगा। माइंड लाइन का इस तरह की फॉर्मेशन में होना इंडिकेट करता है कि नेटिव की मेमोरी काफ़ी अच्छी रहेगी। ऐसे व्यक्ति जिनके जो माइंड लाइन है अच्छी लंबाई में होती है, पुरानी से पुरानी बातों को याद रखने में सक्षम होते हैं। लेकिन इस तरह की ब्रांच का नीचे की तरफ निकलना और वो भी चंद्र पर्वत की तरफ, यह जो नीचे का माउंट रहता है इस साइड का, यह मून का एरिया होता है। अगर किसी की मस्तिष्क रेखा नीचे की तरफ झुक जाती है तो ऐसे व्यक्ति थोड़े ओवर थिंकर होते हैं, काफ़ी ज़्यादा सोचने वाले, काफ़ी ज़्यादा इमेजिनेशन करने वाले हो सकते हैं। अगर ऐसा व्यक्ति अपनी थॉट्स को, अपनी इमेजिनेशंस को चैनलाइज कर लेता है तो यही जो रेखा है, यही जो फोर्क बन रहा है, इसको राइटर्स फोर्क का नाम दिया जाता है और ऐसा व्यक्ति अच्छा राइटर या अच्छा आर्टिस्ट भी बन सकता है। अदरवाइज इस तरह की झुकी हुई और दो मुखी मस्तिष्क रेखा का होना नेटिव को थोड़ा तनाव और स्ट्रेस जैसी दिक्कतें, थोड़ी एंग्जाइटी जैसी प्रॉब्लम्स जीवन में दे सकता है। तो आपको यहाँ पर कुछ स्ट्रेस लाइंस भी नजर आएंगी जो इनकी मस्तिष्क रेखा को इस तरह से क्रॉस करती हुई नजर आ रही हैं, जिनकी वजह से जीवन में थोड़ा स्ट्रेस रहने की संभावनाएं साथ-साथ ही रहेंगी। अगर हम इनकी जीवन रेखा की बात करें तो आप यहाँ पर देख पाएंगे इनकी जो जीवन रेखा है कुछ इस तरह से अच्छी लेंथ में है, लगभग इस एरिया तक पहुंचती हुई। इस तरह की लाइफ लाइन का होना इंडिकेट करता है कि नेटिव की जो एज है लगभग 75 के अराउंड रहने की संभावनाएं रहेंगी। और यहाँ पर अंदर की तरफ इस रेखा का होना बहुत ही अच्छा माना जाता है। ऐसी रेखा जिसे मंगल की रेखा कहा जाता है, हाथ में मंगल रेखा अगर मौजूद हो तो ऐसे व्यक्ति एनर्जेटिक होते हैं और ऐसे व्यक्ति अपने जीवन में काफ़ी अच्छी प्रॉपर्टी बना पाने में कामयाब रहते हैं, यानी अपने जीवन में काफ़ी अच्छी ज़मीन जायदाद और अचल संपत्ति बना पाने में कामयाब हो जाते हैं। और मंगल रेखा का यहाँ पर होना नेटिव को थोड़ी अग्रेसिव टाइप की पर्सनैलिटी भी बनाता है। अगर हम इनके चंद्र पर्वत की बात करें तो आप देख पाएंगे यह जो एरिया है इस पर बहुत सारी रेखाएं आपको नजर आएंगी। कुछ रेखाएं नीचे से ऊपर की तरफ चलती हुई और कुछ रेखाएं यहाँ पर आपको आड़ी चलती हुई इस तरह की भी नजर आएंगी। काफ़ी ज़्यादा रेखाओं का होना यहाँ पर नेटिव के जीवन में काफ़ी अच्छे ट्रैवल को इंडिकेट करता है। नेटिव को जीवन में कई बार लंबी दूरी की यात्राएं करने को मिलेंगी। ऐसे व्यक्ति के जीवन में फॉरेन ट्रैवल के भी काफ़ी प्रबल चांसेस देखने को मिलते हैं। लेकिन चंद्र पर्वत के ऊपर काफ़ी अधिक रेखाओं का होना नेटिव की एंग्जाइटी को बढ़ाता है। ऐसे व्यक्ति को बेचैनी और एंग्जाइटी की समस्या अधिक होने की संभावनाएं इस तरह की रेखाओं की वजह से रहती हैं। अगर हम इनके शुक्र पर्वत की बात करें तो आप यहाँ पर देख पाएंगे वीनस का जो माउंट है, यह जो शुक्र का एरिया है काफ़ी उभरा हुआ है। इस तरह का उभरा हुआ शुक्र पर्वत जीवन में हर तरह की सुख सुविधाओं को इंडिकेट करता है। ऐसा व्यक्ति अपने जीवन में हर तरह के कंफर्ट्स को, हर तरह की सुविधाओं को जीवन में एंजॉय कर पाता है। लेकिन इस माउंट के ऊपर बहुत सारी बारीक आड़ी रेखाओं का होना अच्छा नहीं माना जाता। कुछ इस तरह की आप काफ़ी सारी रेखाएं इनके शुक्र पर्वत के ऊपर देख पाएंगे, जिसकी वजह से नेटिव को अपने पारिवारिक जीवन को लेकर समस्याओं का सामना करना पड़ता है। नेटिव की फैमिली लाइफ में डिस्टर्बेंस रहने की संभावनाएं बढ़ जाती हैं और ऐसे नेटिव की मैरिड लाइफ में भी दिक्कतें आ सकती हैं। मैरिज भी लेट होने की संभावनाएं इस तरह की रेखाओं की वजह से काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाती हैं। तो दोस्तों ये कुछ एनालिसिस थे इनके हैंड के बारे में और मेरी कोशिश यही रहती है कि सभी सवालों के जवाब एक ही वीडियो के थ्रू दे पाऊं, लेकिन फिर भी कोई ना कोई चिन्ह या सवाल रह जाता है तो इनसे रिक्वेस्ट है कि अगर इनका कोई क्वेश्चन पेंडिंग है तो मुझे WhatsApp पर मैसेज करें। मेरा वीडियो वॉच करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।